Hello friends, स्वागत है आप सभी का मेरे channel SHIV TwinFlameJourney पर। माय लविंग ट्विन सोल्स, आप सबों को बहुत बहुत प्यार एवं आभार। जितने भी नए सोल्स मेरे इस चैनल पर आए हुए हैं, मैं उन सभी का स्वागत करती हूँ। आज का विषय है DM के दो चेहरे, DM की चिट्ठी DF के नाम। Twinflame journey में DM क्या feel करते हैं, तो आइए जानते हैं। DM एक हाई वाइब्रेशन एनर्जी है, जिसे Divine Masculine भी कहा जाता है। Twinflame journey में हर DF अपने DM के बारे में जानना चाहती है, क्योंकि उनके लिए उनका DM सबसे स्पेशल होता है। चाहे वो उससे हर्ट हो, ट्रिगर हो, चाहे कितनी भी नाराज़गी जाहिर करे, पर वो प्यार सिर्फ अपने DM से ही करती है। उसकी नाराज़गी और गुस्से में भी उसका प्यार छिपा होता है, और इसीलिए वो अपने DM की जगह किसी और को कभी नहीं देती। पर वो हमेशा कंफ्यूज रहती है कि उनके DM के दो चेहरे क्यों दिखाई देते हैं, थ्री डी में कुछ और और फाइव डी में कुछ और। आखिर उनका असली चेहरा कौन सा है? वहीं पर DM वास्तव में अपनी DF के लिए क्या feel करते हैं? जैसा कि मैंने बताया, DM के दो चेहरे होते हैं, थ्री डी और फाइव डी में अलग-अलग। कौन सा असली है और कौन सा नकली, ये आप ही समझ सकती हैं। DM की एक चिट्ठी आई है DF के नाम, तो सुनिए मेरी कलम से DM की जुबानी। मैं तुम्हारा Divine Masculine, जिसे तुम प्यार से अपना DM भी बुलाती हो, मेरे दो चेहरे हैं। तुम हमेशा सोचती हो कि मैं इतना बदल कैसे जाता हूँ, कभी इतना अपना लगता हूँ और कभी इतना बेगाना हो जाता हूँ, कभी इतना प्यार करने वाला तो कभी हर्ट करने वाला हो जाता हूँ। वाकई मेरे दो चेहरे हैं। मैंने अपने चेहरे पर एक और चेहरा लगा रखा है। कौन सा असली और कौन सा नकली, ये तो तुम ही जान सकती हो, क्योंकि तुमसे बेहतर मुझे कोई और समझ नहीं सकता, कोई और जान नहीं सकता। मैं थ्री डी में कुछ और होता हूँ और फाइव डी में कुछ और। थ्री डी में मैं हमेशा एक फिजिकल फॉर्म में रहता हूँ, तुम्हें आईना दिखाता हूँ, हर्ट करता हूँ, ट्रिगर करता हूँ, तुम्हें हमेशा अपने पीछे भगाता हूँ, तुम्हें कभी कमिटमेंट नहीं देता, स्वीकार नहीं करता। इस कनेक्शन को तुम कितना भी मुझे समझाने की कोशिश करो, मैं नहीं समझता और न ही मैं इसे समझना चाहता हूँ। ऐसा ही हूँ मैं, क्योंकि मैं प्यार को नहीं समझता, प्यार को नहीं जानता, क्योंकि मेरा लॉजिकल माइंड हमेशा तर्क वितर्क करता है इन बातों में। मैं कभी भी तुम्हारे प्यार का जवाब प्यार से नहीं देता, हमेशा दर्द देता हूँ, तकलीफ देता हूँ तुम्हें। पता नहीं मैं ऐसा क्यों हो जाता हूँ।
और जब तुम्हें मुझसे बेइंतहा प्यार हो जाता है और मेरे बिना एक पल भी नहीं रह सकती, तब मैं तुम्हें छोड़ आता हूँ, अकेला तन्हा उसी राह पर। तुम मुझे बहुत ढूंढती हो, पर मैं नहीं मिलता। तुम रोती हो, बिलखती हो, तरसती हो, चिल्लाती हो, पर तुम्हें सुनने वाला कोई नहीं होता। तुम मुझे कोसती हो, भला बुरा कहती हो, गुस्से में, नाराजगी में। मैं बहुत उपेक्षित महसूस करता हूँ, क्योंकि मेरे किरदार का पहला चेहरा तुमने देख लिया है, पर अब वो गुम हो चुका है, वो खो चुका है। समय गुजरता है, तुम साधना करने चली जाती हो और जन्म होता है मेरे किरदार के दूसरे चेहरे का। अब तुम उस हिस्से को देखती हो जो मेरे चेहरे के पीछे का चेहरा है, फाइव डी का चेहरा। मैं हमेशा तुम्हें एक सोल फॉर्म में मिलता हूँ। मैं जानता हूँ कि तुम मेरी सोल का आधा हिस्सा हो। मैं जानता हूँ कि हमारा कनेक्शन ऊपर वाले ने बनाया है। ये बेचैनी, ये बेताबी, ये तड़प और उन तमाम बंधनों को तोड़कर तुम्हारे पास चले आने का भाव हर वक्त मुझे महसूस होता है। मैंने न तो तुम्हें समझा और न ही तुम्हारे प्यार को। इस बात का अफसोस है मुझे। तुम्हें छोड़कर आने का दुख, वो अपराध बोध हमेशा मुझे सताता है और इस भाव से मैं कभी मुक्त नहीं हो सकता। दिल और दिमाग के बीच हमेशा एक लड़ाई चलती रहती है। दिमाग कहता है कि तुमने बहुत सही किया उसे छोड़कर, पर दिल हमेशा सोल की आवाज़ सुनती है और वो कहती है कि तुमने बहुत गलत किया उसे छोड़कर। और मुझे भी ये लगता है कि जो मेरा दिल, मेरी आत्मा कहती है वही सच है। मुझे शांति नहीं मिलती, मैं भटकता हूँ हर जगह, लोगों के बीच, अपने बेगानों के बीच, कि थोड़ी सी मुझे राहत मिल जाए, पर वो राहत मुझे मिलती नहीं, क्योंकि तब मेरी सोल ये कहती है कि तुम तो अधूरे हो, जिसे तुम छोड़ आए वही तुम्हारा आधा हिस्सा था। और तब मैं समझता हूँ कि इस कनेक्शन से बड़ा कनेक्शन कोई और हो ही नहीं सकता था। मैंने हमेशा कोशिश की तुमसे भागने की, इस प्यार से, इस कनेक्शन से बाहर निकलने की, पर सफल नहीं हो पाया। पर कहीं भी मैं जाता, हर जगह तुम होती थी। तुम्हारी बातें, तुम्हारी यादें मेरे आसपास तुम ही होती थी।
ऐसा लगता जैसे तुम्हारी सोल मुझे छूकर निकल गई। मैं तुम्हें ढूंढता था, मेरी चेतना हर वक्त तुम्हें ढूंढती थी। मैं शरीर में कहीं और होता था और आत्मा में कहीं और, क्योंकि मुझे ऐसा लगता था कि मैं जहाँ भी जाता हूँ तुम मेरा पीछा करती हो। मैं चाहे कितनी भी कोशिश करूँ, मैं तुम्हारी यादों से बाहर नहीं आ पाऊँगा। तुम्हारी बातें, तुम्हारा नाम, तुम्हारी यादें, तुम्हारा ख्वाब हर वक्त मुझे परेशान करता। और उस वक्त मुझे सोचना पड़ा कि जो तर्क वितर्क मैं करता था वो झूठा था, क्योंकि जो मेरी सोल कहती थी वही सच है। हाँ, मैं इस रिश्ते को मानता हूँ, मैं इसे स्वीकार करता हूँ। एक सोल लेवल पर मैं जानता हूँ कि जो मेरी सोल है वो तुम ही हो। मेरा दिल सिर्फ तुम्हारे लिए ही धड़कता है। मैं तुम्हारे इस प्यार को स्वीकार करता हूँ। मैं तुम्हारी जगह किसी और को कभी नहीं दे सकता। मैं वापस लौटना चाहता हूँ तुम्हारे पास, पर यह तभी हो सकता है जब तुम थ्री डी से बाहर आओगी। जब तक तुम्हारी चेतना थ्री डी में रहेगी, तुम मेरे थ्री डी का चेहरा ही देखोगी। तुम मेरे पीछे भागती रहोगी और मैं इस रिश्ते को अस्वीकार करता रहूँगा। पर जिस दिन तुम्हारी चेतना फाइव डी में पहुंचेगी, मेरा फाइव डी का चेहरा तुम्हारे सामने होगा, जो तुम्हें बेइंतहा प्यार करता है, जो इस रिश्ते को मानता है, जो इस प्यार को जानता है, क्योंकि मेरे दो चेहरे हैं। थ्री डी का चेहरा नकली है, झूठा है, क्योंकि वो तुम्हें कभी स्वीकार नहीं करता। वो हमेशा तुमसे भागता है, तुम्हें हर्ट करता है। पर फाइव डी का चेहरा सच्चा है, वही असली है, क्योंकि वो तुमसे और सिर्फ तुमसे प्यार करता है। क्योंकि थ्री डी में जो कुछ तुम देखती हो वो शरीर है, शरीर का भाव है फिजिकल फॉर्म में, पर जो फाइव डी में तुम देखती हो वो आत्मा का भाव है सोल फॉर्म में। यदि तुम मुझे थ्री डी में ढूंढती रही तो मेरा फाइव डी का चेहरा कभी नहीं देख पाओगी और ये जर्नी अधूरी ही रह जाएगी। पर यदि तुमने मेरा फाइव डी का चेहरा देख लिया तो मुझे सोल लेवल पर देख लोगी और उस दिन तुम मुझे प्राप्त कर लोगी। जिन बातों को तुम फाइव डी में सुनती हो सोल फॉर्म में, वो यथार्थ में बदल जाएगी। थ्री डी में तुम उन बातों को सुनोगी पर इसके लिए ज़रूरी है कि तुम चेतना की ऊंचाई में पहुंचो, अपने रियल फॉर्म में आओ, तभी तुम मुझे देख सकती हो, सुन सकती हो, पा सकती हो। तो यही है आवाज़ आपके DM की अपनी DF के लिए सोल लेवल पर, क्योंकि वास्तव में DM के दो चेहरे होते हैं, थ्री में और फाइव डी में। थ्री में जो उनका चेहरा है वो नकली और बनावटी है, क्योंकि वो फिजिकल फॉर्म में है। लेकिन जो फाइव डी में उनका चेहरा है वही वास्तविक और सच्चा है, क्योंकि वो सोल फॉर्म में है। जब तक आप थ्री डी में रहेंगी तब तक आप उनके थ्री डी का चेहरा ही देखेंगी, लेकिन जब आपकी चेतना फाइव डी में पहुंच जाएंगी तो आप अपने DM का फाइव डी का चेहरा देखेंगी, जो वास्तव में आपसे ही प्यार करता है, जो वास्तव में उनका अस्तित्व है, और वो सिर्फ आपकी डिमांड करते हैं, वो सिर्फ आपसे प्यार करते हैं। जो DF फाइव डी में पहुंच रखती है वो सोल लेवल पर अपने DM को जानती है, पहचानती है। लेकिन जो DF अभी भी थ्री डी में है वो आत्ममंथन करे कि उनकी चेतना फाइव डी में पहुंचे और अपने DM के रियल और वास्तविक चेहरे को देख सके, क्योंकि आपके फाइव डी की चेतना ही उनके रियल फॉर्म को जन्म देगी। मैंने ये बातें आपसे क्यों कही? क्योंकि मैंने DM के दोनों चेहरे देखे हैं। तो प्रियो, आज के लिए इतना ही। फिर मिलते हैं नेक्स्ट video में। तब तक के लिए take care and God bless you all. मेरी सोल फैमिली, मेरी हार्दिक शुभकामनाएं हैं आपको कि आप खुश रहें, पॉजिटिव रहें, आप सभी की जर्नी पूरी होए और आप सभी का रीयूनियन होने पाए।